आज हम बात करेंगे अगर आपने दिसंबर 2024 एग्ज़ाम के लिए असाइनमेंट ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन या फिर गूगल फॉर्म के माध्यम से सबमिट कर दिया है तो आपके असाइनमेंट का स्टेटस और असाइनमेंट का नंबर कब तक अपडेट किया जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU के सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। IGNOU में क्या होता है कि जो नए बच्चे असाइनमेंट को सबमिट करते हैं तो उनको ये जल्दी रहती है कि असाइनमेंट का नंबर अभी तक अपडेट क्यों नहीं हुआ है। जब आप असाइनमेंट को सबमिट कर देते हैं, यानी कि अगर आपने दिसंबर 2024 एग्जाम के लिए असाइनमेंट सितंबर या फिर अक्टूबर में सबमिट किया है तो आप में से ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो इस वाले पेज पर आते हैं और यहाँ से असाइनमेंट का स्टेटस चेक करते हैं। और यहाँ पर सभी डिटेल्स को डालने के बाद जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको सबमिशन स्टेटस not found बताया जाता है। तो ऐसे में आप परेशान हो जाते हैं कि हमने तो असाइनमेंट को सबमिट कर दिया है लेकिन नंबर अपडेट नहीं हुआ है। तो ऐसे में मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आप असाइनमेंट को सबमिट कर देते हैं तो इसका नंबर तुरंत से अपडेट नहीं होता है। IGNOU में जो असाइनमेंट चेकिंग का प्रोसेस है वो काफी लंबा है। उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो भी बना रखा है, वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, अगर आप उसको देखना चाहे तो देख भी सकते हैं कि जो आपका असाइनमेंट है कितने स्टेप में चेक होता है, कहां कहां पर चेकिंग के लिए भेजा जाता है। तो अगर इस तरीके से बताया गया है सबमिशन स्टेटस not found तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आपने दिसंबर एग्जाम के लिए असाइनमेंट सितंबर या फिर अक्टूबर में सबमिट किया है या फिर नवंबर में सबमिट करने वाले हैं तो इसका जो स्टेटस है और जो नंबर है वो आपका अपडेट होने में मार्च अप्रैल तक का समय लगेगा और उसका स्टेटस आप यहीं से चेक कर पाएंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिसके लिए इनरोलमेंट नंबर आपको यहाँ पर डालना होता है और जो आपका प्रोग्राम कोड रहता है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके सबमिट पर क्लिक करना होता है। तो यहीं पर आपके असाइनमेंट का जो स्टेटस है वो आपको दिखाया जाएगा। और असाइनमेंट का नंबर चेक करने के लिए आपको कौन से सब्जेक्ट में कितना नंबर मिला है तो उसके लिए आपको ग्रेड कार्ड चेक करना होता है। और ये सब चीजें अभी आपका अपडेट नहीं होगा, इसमें समय लगेगा, आपको मार्च अप्रैल तक का वेट करना होगा। जब आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट हो जाएगा तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में इस तरीके से कौन से सब्जेक्ट में कितना मिला है असाइनमेंट में नंबर वो आपको यहाँ पर इस तरीके से बता दिया जाता है। तो अगर आपने असाइनमेंट को ऑनलाइन, ऑफलाइन, स्टडी सेंटर पर, रीजनल सेंटर पर या फिर ईमेल के माध्यम से या फिर गूगल फॉर्म के लिंक के माध्यम से सबमिट किया है तो अभी आपको इंतजार करना होगा मार्च अप्रैल तक। और इसमें भी ये रहता है कि सभी स्टूडेंट का जो असाइनमेंट का नंबर है एक साथ अपडेट नहीं होता है। स्टार्टिंग में बहुत ही कम बच्चों का नंबर अपडेट होगा, बहुत ही कम बच्चों का स्टेटस भी अपडेट होगा। स्टार्टिंग में आपके एक सब्जेक्ट का, दो का, तीन का, इस तरीके से नंबर अपडेट किया जाएगा और इसका जो अपडेट है वो धीरे धीरे आता है, इसमें टाइम लगता है। तो अभी आप इंतजार कीजिए, जब असाइनमेंट का नंबर आपका अपडेट हो जाएगा जो आपने दिसंबर एग्जाम के लिए सबमिट किया है तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और इसमें भी ये रहता है कि अगर आपने असाइनमेंट को सबमिट कर दिया है और असाइनमेंट को सबमिट किए हुए 9 महीना या फिर उससे ज़्यादा हो चुका है लेकिन नंबर आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट नहीं हुआ है, तो ऐसे में आपको IGNOU की तरफ से बताया गया है कि 9 महीना सबमिट किए हुए हो गए हैं लेकिन स्टेटस ना अपडेट नहीं हुआ है, ना ही नंबर अपडेट हुआ है। तो ऐसे में आपको IGNOU से यानी कि जो आपका रीजनल सेंटर है उनसे आपको कॉन्टैक्ट करना होगा। अगर ऐसी सिचुएशन आता है तो कैसे आप IGNOU से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं वो भी मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। फिलहाल तो अभी आपको इंतजार ही करना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU के सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।